Hello friends, Radhe Radhe, you are most welcome to my class. This is Sohan Sharma and you are watching Ravi's English Classes. So friends, आज हम सीखेंगे Future Continuous. Yes, Future Continuous. Continuous, it means किसी काम का जारी हो रहना. किसी काम में निरंतरता होना. ये तीनों में है, Present Continuous भी है, Past Continuous भी है, और आज हम कर रहे हैं Future Continuous. Continuous इसका मतलब किसी काम का Progress होना, इसलिए इसको Progressive Tense भी करते हैं. तो don't be confused about it, कि Future Continuous या कोई बोले आपको Future Progressive, तो बोथा भी सेंग, दोनों एक ही है. लेकिं, Continuous जैसे कि बताया, कि किसी काम का जारी होना. हमने Present जब Continuous कियाता, तो उसमें देखाता कि वाक्य केंत में रहा है, Past Continuous में रहा था, तो Future Continuous में रहा होगा. पीनों में एक बात सेंग आ रही है, रहा, जिनके अंत में रहा, रहा, रही, रहे, तो इसका मतलब Continuous, अब कौन सा Continuous इसका मतलब अगर उनके आगे है लगा हुआ है, रहा है, रही, है, रहे है, तो Present Continuous, रहा था, रही, थी, रहे थे, तो Past Continuous. और इसी तरह आपको Hindi sentences के end में यदि मिले रहा होगा, रही, होगी, रहे होंगे, तो समझ जाए यह है Future Continuous, जी हाँ, यह इसकी पहचान है हिंडी वाक्य के अंत में. अगर हम बात करें इसके English sentences में किस तरह identify करें, तो यदि आपको मिले Will या Shall के साथ में B Plus Word की Fourth Form, जिसे कहते है Present Participle, और जिसे कई बच्चे कहते हैं I.N.G. Form. यह अगर आपको नज़र आए तो समझ जाए यह क्या है Future Continuous, तो यह दोनों पहचान होगे, यह हिंडी में, हिंडी वाक्य के केंप में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगी, या फिर रहा होंगा, रही होंगी, और English में Will Shall के साथ में B Plus Word की Fourth Form, अगर हम बात करें Will or Shall की, तो यह मैंने Future Indefinite में ही बता दिया था कि We और I के साथ में Shall का Use, बाकि सारे Persons के साथ में Will का Use करते हैं, according to Traditional English, ठीक है, Traditional English में ऐसा था कि I, V के साथ Shall, बाकि सब के साथ में Will, लेकिन according to Modern English Grammar, अब सभी Persons के साथ में हम Will का Use कर सकते हैं, इत्लिस I, V के साथ आप Will का Use करें, तो भ और Shall का Use करें, तो भी Correct है, आप देखें, यह इसके structure है, इसके term wise आते रहेंगे, पहले हम चलेंगे इसके translation के लिए, translation देखें, अभी अभी हमने सीका, जिन हिंदी वाक्यों के इंप में में से कोई शव्द हो, तो समझ जाएं, वो future continuous है, हमने देखा इसके end में, जी हां, कि किसी भी sentence का translate करने के लिए, आप उस sentence के, अगर end में देखें, तो end में क्या रही होंगी, रहे होंगे, रहे होंगे, इसका मतलब यह सारे sentences से future continuous को, पहले बात प्रिया होगे अपना tense, आप देखें, sentence का translation के लिए, हम शुरू आप किससे करने है, समसेक्ट से, इसका मतलब का हम कोन कर रहा है, मैं, तो हम यही से शुरू करेंगे, I और I के साथ, आप बिल भी उज़ कर सकते हैं, या फिर शेल भी, आपको एक ही उज़ करना है, यह सिर्फ मापको समझाने के लिए बता रहे हो, तो I will या शेल, I shall, इनके साथ में उज़ करेंगे, बी, clear, तो यह हो गय का, I will, या I shall be, काम क्या कर रहे होंगे, लिखने का, और लिखने को, write, लेकिन इसकी बनाने हमें, फोर्थ फॉर्म जिसे करते हैं, I-N-G फॉर्म तो, I shall be writing, what, क्या लिख रहे होंगे, अब देख एक चीज, कि जो at that time है, mostly बताया जाता है, कि पास्ट के लिए यूज़ करते हैं, clear, लेकिन एक बार आप तो थोरे से सेंस में जाएए, आप देखें, last में क्या रहे होंगी, तो इसका रहे होंगे, अरे उस वक्त तो में आओगे, उस वक्त तो में ये काम कर रह होंगे, तो हम बोलते ही कैसे हैं, उस वक्त, और उस वक्त को क्या बोलेंगे, at that time, जैसे बोलेंगे, इस वक्त तो वो ये कर रहा होगा, तो at this time, clear, at that time, उस वक्त या उस समय, at this time, is वक्त या इस समय, clear, तो ये हो गया हमारा, I shall be writing the thesis at this, yeah, at that time, now next is, कल इस वक्त हम महिला सं इसका मतलब वी और वी के साथ में क्या एगा या शैल या विल बोने से कुछ भी उसकर सकते हैं तो वी शैल भी या विल भी काम क्या कर रहे होंगे आनंद लेना क्या चीज महीला संगीत लेडिस संगीत मूजिक वटेवर यह वान तुसे क्लिया आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं तो वी शैल भी या विल इस संगीत क्या बच रहे हैं कल इस वक्त कल इस वक्त एड देस टाइम क्या ँरुषर देखें फीचर टैंस सा हां लच और आउ Marriage कों आणिस तो कबना करते हैं लेकिन जो होता है वहिल यृइली को पथा है आप कवाले से बलाख कर चाहिक बता हैส कियां लिदो इस वक्त कि पता है यह कर रहे होंगे तम ने क्या कि imagination, it means कर रहे होंगे, कोई काम कर दो, अब महिला संगीत, लेड़ी संगीत सिसकाल, यह थोड़ी है, यह काम थोड़ी लोंग टाइम के लिए, एक देट, दो तीन गंटे, तो यह क्या होगा, लोंग टाइम के लिए जो काम continue रहता हो, वो होता है, continuous tense, तो इसलिए इसमें आगा, इस वक्त तो हम यह काम कर रहे होंगे, ऐसा काम जो थोड़ा सा उसमें समय लेता हो, थोड़ा प्रोसेस लंबा होता है, यह उसमें time duration जाड़ा होता है, तो वहां हम use करते हैं, at this, sorry will be, या shell विका, वे शाम को cricket खेल रहे होंगे, कौन, वे, और वे के साथ, will या shell, yes, definitely will, they will be, या they will be, कि हमने इसके contractions सीखे थे, जिसको नहीं आता, या जिसको जिसमें नहीं देखियो, वो last video कि किस तरह से इनके contractions होते हैं, कि person के साथ, जब will को add किया जाता है, या जिसे आप short form काते हैं, तो फिर क्या sound देते हैं, तो यह अगर देखियो, या they will, अगर हम इस तरह से लिखते हैं, तो यह they, clear, यहाँ w, i, guy होगा है, आप जिसे कह सकते हैं, ठीक है, तो आप they, बोलेंगे इसको, और full form लिखते हैं, फुल तरह से तो ऐसे, they will be, काम क्या कर रहे हैं, खेलने का, तो they will be playing, क्या चीज़, cricket, शान को, in the, evening, देखिए, यह भी एक तरह से वैसे ही है, जैसे हमने past में सीखा था, past continuous में, पवपेत में, कि एक साथ, दो काम हो रहा होता है, एक काम हो रहा होता है, दूसरा काम होता है, तो यहाँ पर भी हम ऐसे ही नहीं कहते हैं, हम किसी बात पर इन बातों को कहते हैं, कोई कहेगे, शाम को, अरे नहीं, शाम को तो वो नहीं मिलें, क्योंकि इस वक्त तो वो, affirmative sentences clear अब आप देखिए इसका structure क्या वहांगी affirmative का सबसे पहले find out कि हमने subject subject के बाद में हम use करते है helping word और helping word इसकी है will ya shell और उसके तुरंथ बाद B बाद में work की fourth form जिसे हम कहते है present participant then object अतो object otherwise other adverbs वरी तो यह होगे आपका affirmative का structure clear अब दो किए अगर हमें इसे negative बनाना हो तो कैसे करेंगे I mathesis नहीं लिख रही होंगी इस वक्त हम महिला संगीत का आनंद नहीं लही रही होंगी बेशाम को cricket नहीं खेल रही होंगी यह negative अब इसका English में कैसे तो I will not be ठीक है यह क्या हो गया I will not be writing the this is at this time या at that time clear same thing is here अब आपने इसमें क्या देखे not कहां यूज किया will और be के बीच में मैं यह बार बार बता रहूँ कि जब एक शब्द की helping word वोतती है like do, does, did यह single word की है is MR तो जो not लगाना हो हम इसके तुरंट बाद लगा देते हैं लेकिन जब helping word एक से अधिक शब्दों की हो like, will be दो शब्द की हो गए shall be आगे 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 will have been shall have been तो इसमें क्या है कि आप first word helping word के first word के तुरंट बाद not use कीजिए और फिर बच्चे होगे शब्दों को बाद में इस तरह से आप लिखेंगे clear तो इस तरह हम इन लिखा I will not be writing इसी तरह यहां क्या हो जाएगा we shall कहां लगएंगे हम not be enjoying ladies that is time they will not be clear तो इसका मत्रा will be या शेल जी के बीच में हमें क्या पुट करना है not word पुट करना है आप देखे इसका structure क्या बन गया वो यह कि subject के बाद में हमें helping word बेकि यह हर tense में है सारे tense के structure यह है change क्या होती है helping word change only and only helping word change होती है nothing else ठीक है तो हम इतने sentences कर चुके हैं उसमें भी देखे यह process था सबसे पहले subject find out कीजिए then helping word helping word चुके यहाँ दो शब्दों की will be और shall be इसलिए इन दोनों के बीच में क्या उसकिया हमने negative में not word फिर भी उसकिया और फिर आवे word की fourth form अगर एक शब्द की होती तो हम यहाँ इसकी जगे direct के लगाते word की fourth form is it clear तो यह हो गया हमारा negative का structure now next thing is interrogative interrogative में क्या होता है कितने प्रकार के yes two types के यार एक वो जिनकी starting वो helping word से दूसरा वो जिनकी starting वो wh word से helping word वाले जो होते हैं उनके replys या no में आते हैं क्या मैं तुमारी मदब नहीं करता हूँ चीक है एक general example बता रही हूँ यह जो करते हैं तो हाँ नहीं करते हैं तो ना तो इसकी जो आपके translation start होगी वो किस से होगी helping words helping words कौन सी जिस tense का sentence उसी tense की helping word फिर देखें आपने अब तक देखा हाँ tense की अलग-अलग helping word present indefinite में कौन सी थी देखें दो मिनिट में रिवाइज हुजाएगा present indefinite की थी अपने पास do and does yes फिर present continuous में आया जैसे is MR फिर present perfect में आया अपने पास has have and present perfect continuous में अपने पास has been and have been अलग-अलग न सबकी इसी तरह past indefinite में did, past continuous में was work, past perfect में had and past perfect continuous में had been इसी तरह future indefinite में हमार पास दो आया will and shall तेको future जो tense इसकी चारों पार्ट्स में एक similarity है कि चारों में will shall मेलेंगे उसके आगे change हो जाएंगे तो future indefinite में will और shall लेकिन future continuous में will be and shall be तो इस तरह से सभी tenses के अलग-अलग helping work आपको ये एक साथ ऐसे सोचना नहीं पड़ेगा कि हम इतने में से 11 जो helping work है इनमें से कौन से किसम आएगी तो उसक डुबाइड देड़ा ठीक है अब आप देखिए यहाँ पर हम एक बार सीथते हैं कि इंट्रोगेटिव का किस तरह से करते हैं तो इंट्रोगेटिव का क्या करेंगे हम जो yes ये नहीं में reply आते हैं उनकी beginning किस से करेंगे हम helping work से yes किस तरह से करेंगे उसके beginning helping work से इसमें है while I will be writing या I shall be तो वो ही है क्या मैं इस वक्त ये लिख रही होंगी इसका मतलब will या shall यहाँ यूज करना और फिर आएगा आपके काम करने वाला एक में समसक तो will I be अब देखें यहाँ जया कि हमने इसको interrogative बनाते समय will be a shall be के बीच में हमने क्या put कर दिया subject clear तो will I be yes बाकी सेम हो जाएगा writing the thesis at the time यहाँ पर आपके आजाएगा question mark clear अब देखें जो WH word है उसमें हम शुरू में सिफ WH word लगा देते हैं बाकी का process से WH word के तुरंट बाकी आ नीचे यह helping word इसका क्या हो जाएगा अपने पास में यहाँ हो जाएगा shall we shall we be क्या हम इस समय महिला संगीत का आनंद ले रहे होंगी तो हो जाएगा यह यहाँ पर shall we be enjoy same बाकी ऐसे क्याएँ clear इसी तरह से वे शाम को क्रिकेट नहीं खेल रहे होंगी sorry क्या वे शाम को क्रिकेट खेल रहे होंगी तो यहाँ दे विल को क्या हो जाएगा यहाँ पर will और फिर आएगा दे बाकी आजएगा तो इस तरह फेर्ट से यह हो गया आपको इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव का जो आपके structure रहो क्या हो गया कि सबसे पहले will या शेल then subject put करना फिर आजाएगा आपका बी इसका मतलब will शेल बी के बीच में आपको subject put करना है फिर आजाएगी वह भाग की fourth form then object then at work and then last week question mark लगाना ना भूले clear अगर हम बात कर interrogative negative की तो आप देखे इसमें क्या उस वक्त में thesis नहीं लिख रही होंगी अना क्या भी आ रहा है और नहीं शक भी आ रहा है तो will I not be will I not be इसका मतलब जो interrogative नेगेटिव होता है तो will be a shell के बीच में आपको subject or not word पुट करना है तो यह हो गया will I not be writing the thesis ठीक है shall we not be enjoying ladies Sangeet at this time और इसी तरह will they not be playing cricket in the inning तो इसका हमारा structure क्या वन गया कि सबसे पहले हम will shall इसका मतलब will be और shall be की बीच में हमें यह पुट करना है subject plus not अगर आपका यह interrogative negative है तो इसका मतलब आप देखिए कि future continuous कितना easy है it's too easy कि will be और shall be आपको याद रखना और continuous तो आपको पता है जो present हो past हो या future हो तीन हो ही continuous में हमें आप इसका स्क्रिंचोट लीजिए आप इसका स्क्रिंचोट लीजिए आप इनका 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 इ बारों से match कीजिए कि कितना आपका right और कितना wrong है आज friends आपको इसे के साथ में कुछ worse मिले हैं जो देखतर बच्चों को confuse कर देते हैं जैसे कि D, E, S, E, R, T इसे dessert करते हैं इसका मुझा ब्रेगिस्तान कभी कभी ये जहां कहीं बच्चे पढ़ते हैं बुक में तो confuse हो जाते हैं D, E, S, E, R, T इसे dessert करते हैं जैसे हम खाना खाने के बाद में कोई मीठा काते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? dessert कहा जाता है तो यहार इसी तरह से होता है C, O, S, T, cost इसकी pronunciation cost जिसका मीन होता है कीमत या मुले यह है cost देखे cost और यह है cost जिसे कहा जाता है तक यह किनारा इन दोनों की spelling में धी differences C, O, S, T और यह C, O, A, S, T यहाँ पर D, E, S, E, R, T है और यह है D, E, S, E, R, T I hope कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा अगर समझ में आया पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए